गोलपरा के मोहक्षेत्र में आपका स्वागत है। क्या आप जानते हैं कि गोलपरा नाम ग्वाल्टिपीका में अपनी उत्पत्ती लेता है, जो प्राचीन शब्द है, जो गुवाली गाव या दूध वाले यानि यादव गाव का संकेत करता है। आईए जानते हैं जनसांखे की करण की दिशा में जो गोलपरा का चितर बनाते हैं। का इतिहास सदियों पुराना है, जिसकी जने कोच राजवंश के नियंत्रण में हैं। जिला को 1874 में बिटिश शासन के तहत उत्तर पूर्व सीमा में सम्मिलित किया गया था। समय के साथ गोलपारा विकसित हुआ और ने धुबरी, कोक राजहार और बोंगाई गांव जैसे आधुनिक जिलों की उत्पत्ति की। कोच राजवंश 16-18 शताबदी तक पूरे पूर्वोत्तर भारत के बहुत से हिस्सों पर शासन करने वाला शक्तिशाली राज्य था। यह वंश 15-15 में कोच बिहारी राजा लक्ष्मी नारायन द्वारा स्थापित किया गया था। कोच राजाओं ने कला और संस्कृति के प्रती महान सराहना दी और उन्होंने अपने राज्य में कई मंदिर और महल बनवाए। 1765 में कोच राज्य को बिटिश इस्ट इंडिया कमपनी ने जीत लिया। बिटिश ने गोलपरा को उत्तर पूर्व सीमा में सम्मिलित किया जो एक ऐसा क्षेत्र था जो मौजूदा राज्य असम, मेगालय और नागा लैंड को शामिल करता था। 1947 में भारत ने बिटिश से स्वतंतरता प्राप्त की। गोलपरा ने स्वतंतरता प्राप्त होने के बाद असम के नए स्वतंतर राज्य का एक जिला बन गया। आज गोलपरा असम का एक जिला है जिसमें वन करोड से अधिक लोग रहते हैं। यह जिला विभिन जातियों के विविद समूहों का घर है जिनमें असमी, बंगाली और कोच राजबंशी शामिल है। गोलपरा एक मुख्य क्रिशी जिला है और इसकी अर्थ व्यवस्था चाय उत्पादन और पर्यटन पर भी आधारित है। हमारा सफर हमें गोलपरा की छुपी हुई मन मोहग जगहों में ले जाता है। एसरी सुरिया पहार बौध धर्म, जैन धर्म और हिंदू धर्म के पुरातन रहस्यों को खोलता है। ददान हिल में एक शिव मंदिर है जो इतिहास के साथ गूंचता है। पीर मजहार, एक पवित्र मकबरा, हजरत संयद अबुल कासिम खारासानी को श्रद्धानजली देता है। एसरीत उक्रिस्वारी हिल, पगलातिक बाबा और उर्पौट बील भी गोलपारा की कहानी में अपने अनूठे अध्याये जोडते हैं। पहले भारत के सबसे पिछडे जिलों में सूची बद्ध होने वाले यह अब पीछे क्षेत्र अनुदान कोश प्रोग्राम बी आर जी एफ के माध्यम से फलित हो रहा है। इस पहल का उद्धेश्य असम के दस सहोधी जिलों के साथ मिलकर विकास को संजीवनी देना है जो मदद की आवश्यक्ता रखते हैं। अब भारत में अबबास उद्धीन एहमद के पिता वकील थे। उन्होंने अपनी शिक्षा के दौरान उत्तरी बंगाल में सांस्कृतिक कार्यक्रमों से अपनी संगीत रुचि प्राप्त की और कोलकाता में उस्ताद जमीर उद्धीन खान से कुछ मार्ग दर्शन प्राप करने के लिए काम किया। उन्होंने भारतिय मुसल्मानों को संगीत की परिचय देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उनका विशाल संगीत संग्रह विभिन लोग गीतों को शामिल करता है। और विभिन फिल्मों में शामिल होते थे जिनमें ब्लैक फ्राइडे, कंपनी, डीवर, फूक्रे, जंगल और रावान शामिल थी। दुखत तौर पर उन्होंने 46 वर्ष की आयू में माईलोडिस प्लास्टिक सिंड्रोम एक दुरलभ विकार के उपचार के बाद अपने ज शान छोड़े हैं। मल्यालम, नौर्वेजियन और फ्रेंच फिल्मों में दिखाया। साथ ही थेटर मंच पर अपनी सफलता को दिखाया, प्रसिध निर्देशकों के साथ सहयोग किया और विभिन्न भूमिकाओं में यादगार प्रदर्शनों किये। क्रांतिकारी हैं जिन्होंने दायर दंड की खात्म करने के लिए समर्पित है। उनके संगठन, मिशन बिरुबाला इस हानिकारक प्रथा के खिलाफ जागरूकता बढ़ाता है। 2021 में उन्हें पदमश्री से सम्मानित किया गया। 5. जुगल किशोर चौधरी एक प्रमुख भारतिय वास्तुकार और नगर योजना करता थे, जिन्होंने अपने नवाचारी कंक्रीट वास्तुकला डिजाइन किये थे। गोलपारा असम में जन में उन्होंने मुंबई के सर जेजे स्कूल ओन ओफ आर्ट में अध्ययन किया और फिर इंग्लैंड में लंदन विश्व विद्यालय में और बाद में अंटोनिन रेमंड के साथ न्यू यॉर्क में काम किया। उन्होंने महत्वपूर्ण सनरचनाओं के डिजाइन में योगदान दिया। जैसे कि 1950 के दशक में पंजाब इंजीनियरिंग कॉलेज के मुख्य कैंपस इमारतें और 1960 के दशक में IIT दिल्ली की मुख्य इमारत और गणित विभाग की आंडिटोरियम। गोलपारा असम के इस चिरंगी यात्रा में हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका धन्यवाद। हमें यह दिल्चस्प स्थलों और अद्वितीय किस्सों के चर्चन के लिए लायक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।